बात बनारस की हो, शहनाई की हो, उस्ताद बिस्मिल्ला खान जी की हो, तो स्वाभाविक है कि मेरा ध्यान उस तरब जाएगा ही, कुछ दिन पहले उस्ताद बिस्मिल्ला खान युवाब पुरसकार दिये गए, ये पुरसकार मुजीक और परफॉर्मिंग आर्ट्स के ख्षे रहे प्रतिभाशाली कलाकारों को दिये जाते हैं ये कला और संगीत जगत की लोगप्रियता बढ़ाने के साथ ही इसकी समुरुद्धी में अपना योगदान दे रहे हैं इनमें वे कलाकार भी शामिल है जिन्होंने उन इंस्टुमेंट्स में नई जान हुकी हैं जिनकी पॉ इस टून को ज्ञान से सुनिये क्या आप जानते हैं एक कौन सा इंस्टुमेंट है संभव है आपको पता न भी हो इस वाद्य यंत्र का नाम सूर सिंगार है और इस दून को तयार किया है जॉयदिप मुखर जी ने है जॉयदिप जी उस्ताद बिस्मिल्ला खान पुरसकार से सम्मानित लिवाओं में शामिल है इस इंस्टुमेंट की दूनों को सुनना पिछले पचास और साट के दसक से ही दुल्लब हो चुका था लेकिन जॉयदिप सूर सिंगार को फिर से पॉपलर बनाने में जी जान से जूटे हैं उसी प्रकार बहन उपलपू नागमणी जी का प्रयास भी बहुती प्रेरक है जिने मेंडोलीन में कारनाटिक इंस्टुमेंटल के लिए यह पुरसकार दिया रहा है बही संगरामसी सुहास भनारेजी को बारकरी किर्तन के लिए यह पुरसकार मिला है इस लिस्ट में सिर्फ संगीत से जुड़े कलाकारी नहीं है भी दुरगा देवी जी ने नुर्त्य के प्राचिन शैली करकटम के लिए यह पुरसकार जीता है इस पुरसकार के एक और विजेता राजकुमार नायक जी ने तेलंगना के 31 जिलों में 101 दिन तक चलने वाली पैरिनी ओडिसी का आविजिन किया था आज लोग इन्हें पैरिनी राजकुमार के नाम से जानने लगे हैं पैरिनी नाट्यम भगवान शीव को समर्पित एक नुर्त्या है जो काक्तिय डायनेस्ट्री के दौर में काफी लोगपुरिय था इस डायनेस्ट्री की जड़े आज के तेलंगना से जुड़ी है एक अन्य पुरसकार विजेता साइखों सुर्चंद्रा सुईजी है ये मैतेई पुंग इंस्टुमेंट बनाने में अपनी महारत के लिए जाने जाते हैं इस इंस्टुमेंट का मनिपुर से नाता है पुरंसी एक दिव्यां कलाकार है जो राजुला, मलूशाही, नेवोली, हुडकाबोल, जागर जैसे विभिन म्यूजिक फॉर्म्स को नुकप्रिय बना रहे हैं इन्होंने इनसे जुड़ी कई आडियो रेकॉर्डिंज भी तैयार की है उत्राखन के फॉक म्यूजिक में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर पुरंसी जीने कई पुरुसकार भी जीते हैं समय की सीमा के चलते मैं यहां सभी अवर्डिस की बाते भले न कर पाऊं लेकिन मुझे विश्वास है कि आप उनके बारे में जरूर पढ़ेंगे मुझे उम्मीद है कि यह सभी कलाकार परफर्मिंग आर्ट्स को और पॉपिलर बनाने के लिए ग्रास रूट्स पर सभी को प्रिलिद करते रहेंगे